अब देखो, मेडिटेशन के बाद आता है सेक्स, यानी काम, इच्छाएं, प्लेजर। सेक्स एक ऐसा टॉपिक है जो कोई छोटा टॉपिक नहीं है। जैसे मेडिटेशन बहुत बड़ा टॉपिक है, इसके ऊपर आगे भी मैं बोलूँगा और बहुत सारी बातें तुम्हें मेडिटेशन में बताऊंगा। ठीक वैसे ही मेडिटेशन के साथ ही जुड़ा हुआ एक और टॉपिक है, वो है सेक्स। materialism के साथ, चार्वाक के ज्ञान के साथ जुड़ा हुआ सब्जेक्ट है, टॉपिक है सेक्स, काम, मतलब इच्छाएं। इंसान के दिमाग के अंदर जो इच्छाएं उठती हैं, इंसानी शरीर के अंदर जो इच्छाएं उठती हैं, उन्हीं को हमने सेक्स का नाम दिया है, काम का नाम दिया है। हालांकि ये जो शब्द है सेक्स, ये काम को दर्शाने के लिए बहुत छोटा शब्द है, बहुत ही गरीब शब्द है। ठीक है, सेक्स शब्द सुनते ही तुम्हारे दिमाग में एक ही तस्वीर बनती है, वो है मर्द और औरत के बीच में सेक्सुअल रिलेशनशिप, या फिर वो जब वो फिजिकली एक दूसरे के साथ मिलते हैं। लेकिन इसका अर्थ सिर्फ इतना नहीं है। जिसे अंग्रेजी में आप सेक्स कहते हो, हिंदी में तो उसे संभोग कहते हैं, वो तो सिर्फ एक शब्द है। काम पूरा का पूरा सब्जेक्ट है, जिसे हम कहते हैं काम, वो पूरा का पूरा सब्जेक्ट है। और उसके ऊपर एक ग्रंथ भी लिखा गया, गया है चार्वाकों के द्वारा। सेक्स के ऊपर, काम के ऊपर जो ग्रंथ लिखा गया है उसका नाम हम क्या लेते हैं, क्या नाम दिया गया है उसे, सबको याद होगा, सबको पता होगा, कामसूत्र। कामसूत्र किसकी खोज है? चार्वाकों की। चार्वाक कौन थे? भारत में पैदा हुई सबसे ज्यादा उन्नत सभ्यता, जो वैज्ञानिक भी थी और जिन्होंने ध्यान की ऊंचाइयों को भी पूरी तरह से छू लिया था। जिसे तुम सेक्स कहते हो वो मेडिटेशन और योग का ही एक हिस्सा रहा है। आज लोग वेस्टर्नाइज हो गए हैं, है ना, वेस्टर्न की तरफ लोगों का बहुत ज़्यादा ध्यान जाता है, अंग्रेज़ों की तरफ लोगों का ध्यान बहुत ज़्यादा जाता है। उनको लगता है कि जो चीज़ अंग्रेज़ कर रहे हैं वही सबसे बेहतर है। भारत में, हमारे देश में कामसूत्र जैसे ग्रंथ को लिखने की ज़रूरत क्यों महसूस हुई? चार्वाकों ने कामसूत्र को क्यों लिखा? पहली बात तो चार्वाक जब कामसूत्र के ऊपर, इच्छाओं के ऊपर पूरा ज्ञान हासिल कर चुके थे, तब उसके ऊपर कोई ग्रंथ नहीं लिखा गया था, किताबें लिखी ही नहीं गई थी। अभी सिर्फ ज्ञान जो चार्वाक के माध्यम से चल रहा था वो जुबानी ज्ञान चल रहा था, वो तस्वीरों के माध्यम, माध्यम से समझाते थे, पत्थरों की मूर्तियां बनाकर समझाते थे। ठीक है, चार्वाकों ने, देखो चार्वाक मनोविज्ञान के महारथी रहे हैं, वो कोई छोटे-मोटे लोग नहीं थे, उनके महामंत्री भी बहुत बड़े-बड़े मनोवैज्ञानिक थे। वो इंसान के मन को पूरी तरह समझ चुके थे। इसीलिए तो भारत में बुद्धिज्म जैसा धर्म पैदा हुआ, हिंदुइज्म जैसा धर्म पैदा हुआ। और ये घटना जिसकी हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, ये धर्म से पहले की घटनाएं हैं। चार्वाक, कामसूत्रा, मेडिटेशन, सेक्स, ये सब धर्म से पहले की घटनाएं हैं, ये मटीरियलिस्टिक घटनाएं हैं। ये यथार्थवादी ज्ञान का वो सबसे अच्छा और सुसज्जित रूप था जो आज तक देखा गया है और देखा जा सकता है। जैसे आज हमारे लग-, लोगों को लगता है कि अंग्रेज़ सबसे बेहतर जीवन जीते हैं, वेस्टर्न कंट्रीज़ में लोग सबसे बेहतर जीवन जीते हैं क्योंकि वो ओपन माइंडेड लोग हैं, कुछ भी करते हैं, नाचते हैं, गाते हैं, हंसते हैं, खेलते हैं। लेकिन इंडिया में, भारत में भी ऐसा ही लाइफस्टाइल रहा है आज से चार हज़ार, पाँच हज़ार, छः हज़ार साल पहले। जब विदेशी यहाँ पर आए तो उन्होंने हमसे हमारा, हमारी जीवन शैली चुराई और अपनी जीवन शैली हमारे ऊपर थोप दी, बड़ी ही चालाकी से, किताबों के ज़रिए, ग्रंथों के ज़रिए ज्ञान को अदल बदल कर, और जो मौजूद ज्ञान था पहले से, कामसूत्रा से रिलेटेड, मेडिटेशन से रिलेटेड, कई तरह का ज्ञान, फिजिक्स से रिलेटेड, है ना, जो भी आप वैज्ञानिक सब्जेक्ट आज पढ़ते हो वो सारे सब्जेक्ट उन्होंने अपने कब्जे में कर लिए और बाकियों को जला दिया। जैसे तुमने तक्षशिला और नालंदा जैसी यूनिवर्सिटीज़ का नाम सुनते हो, उनको जला दिया गया। वहाँ पर सिर्फ कामसूत्रा नहीं था, वहाँ पर काम से रिलेटेड, इच्छाओं से रिलेटेड, ध्यान से रिलेटेड, योग से रिलेटेड बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो आजकल मिलनी मुश्किल है, जिनके बारे में आज आप सोच भी नहीं सकते। उन्होंने इतनी सारी खोजें वो कर चुके थे। कामसूत्रा जैसे ग्रंथ की खोज कहाँ होगी? वही ना, यहाँ पर लोग धार्मिक होंगे ही नहीं, यहाँ पर लोगों को भगवान जैसी चीज का कोई पता नहीं होगा, धर्म का कुछ पता नहीं होगा। धर्म बाद की घटना है। चार्वाक दर्शाता है कि भारतीय लोग, जम्बूद्वीप के लोग ज्ञान की किस किन ऊंचाइयों को छू रहे थे। जो चार्वाक थे वो ज्ञान की किन ऊंचाइयों पर पहुंचे हुए थे। उन्होंने मेडिटेशन को भी खोज लिया था, ध्यान को भी खोज लिया था और कामासूत्रा योग को भी खोज लिया था। और कामासूत्रा योग का सिर्फ एक छोटा सा हिस्सा है, ये उसी का एक अंश है, छोटा सा। योगा में और बहुत सारी चीजें आती हैं, ये मेडिटेशन का भी हिस्सा रहा है। लेकिन गड़बड़ कहाँ होती है जब इन चीज़ों को छुपाना शुरू कर दिया गया। जब विदेशी लोग यहाँ पर आए, उन्होंने औरतों को छुपाना शुरू कर दिया, मर्दों को औरतों से छुपाना शुरू कर दिया, औरतों को मर्दों से छुपाना शुरू कर दिया। तो ये एक तरह का आज व्यापार बना हुआ है, है ना। देखते हो ना तुम, सेक्स के नाम के ऊपर कितना पागलपन चलता है, कितनी उल्टी सीधी बातें चलती हैं, क्योंकि ये बिजनेस बन चुका है। और चार्वाक ये बात बिल्कुल समझते थे कि जब तक कोई मनुष्य, जब तक कोई इंसान अपनी इच्छाओं को नहीं समझता, अपनी इच्छाओं को पूरा नहीं करता, तब तक वो व्यापार में नहीं उतर सकता, तब तक वो विदेश नहीं जा सकता, तब तक वो कोई व्यापार नहीं कर सकता, जब तक एक मर्द औरत को नहीं समझता है, औरत मर्द को नहीं समझती। चार्वाक बड़े मनोवैज्ञानिक थे, उनको सब कुछ पता था कि इंसान का दिमाग कैसे काम करता है, उसका मन कैसे काम करता है। इसीलिए तो उन्होंने इतने महान महान ग्रंथ लिखे हैं कि उन ग्रंथों को चुराकर बहुत से लोग, बहुत से देश अमीर हुए हैं, बहुत से देशों ने बहुत कुछ कमाया है, लेकिन सिर्फ हम हैं जो अभी तक पीछे चल रहे हैं, जो अभी तक सिर्फ उनकी नकल कर रहे हैं। हमारे पास अपना कुछ बचा ही नहीं, और जो भी बचा हुआ है उसको आजकल हम किसके साथ जोड़ देते हैं? बड़ी ही चालाकी से बचने के लिए, उसको पढ़ने से बचने के लिए, समझ से बचने के लिए हम उसे जोड़ देते हैं धर्म के साथ। जबकि कामासूत्रा जैसी चीज़ों का, चार्वाकों का, योग का, ध्यान का धर्म से कोई रिश्ता नहीं है, कोई संबंध नहीं है। धर्म जब शुरू हुआ, जैसे ही धर्म शुरू होता है वैसे ही वो चार्वाक के सारे ज्ञान को अपने कब्जे में लेना शुरू करता है, उसे बदलना शुरू करता है और एक अच्छे तरीके से उसे लिखना शुरू करता है। जितने भी धार्मिक लोग थे उन्होंने सब कुछ अच्छे तरीके से लिखना शुरू किया, चार्वाक का जितना ज्ञान था उसमें शोध किया, लेकिन धीरे-धीरे जैसे-जैसे वक्त बदलता गया वैसे ही वो ज्ञान संकुचित होता चला गया। सारी बातें जो सिर्फ बोलकर सुनाई जाती थीं, बोलकर सुनी जाती थीं, बोली हुई बात को ही सर्वोपरि सत्य माना जाता था, वो किसके साथ जोड़ दिया गया? शास्त्र सम्मत के साथ जोड़ दिया गया कि जो चीज, चीज शास्त्रों में लिखी हुई है उसी को सच माना जाए, बाकी किसी चीज को कोई सच नहीं माना जाएगा। अब जाहिर सी बात है, कामासूत्रा भी एक शास्त्र है, और मैं तुम्हें फिर से बता रहा हूं, कामसूत्र बहुत बाद की घटना है, ये ग्रंथ बहुत बाद में लिखा गया है, करीब आज से 1500 से 2000 साल पहले ही ये लिखा गया है। उससे पहले चार्वाक क्या करते थे, वो मंदिर बनाते थे और मंदिर में ऐसी ऐसी मूर्तियां बनाते थे जिनको देखते ही इंसान के अंदर की इच्छाएं जागती हैं, उठती हैं, आग की तरह ऊपर चढ़ती हैं। जैसे तुमने अजंता अलोरा की गुफाएं देखी हैं, उनके बारे में सुना है, खजुराहो के बारे में सुना है, है ना, खजुराहो के मंदिर। क्योंकि हम किसी छोटे इतिहास की बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं चार्वाकों की, जिनका इतिहास मिलता ही नहीं है और टुकड़ों में मिलता है। जब तुम अच्छे से चार्वाक के इतिहास को खोजते हो तो चार्वाक ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ एक कोई इंसान है, एक कोई ऋषि है, एक कोई मुनि है, एक कोई कोई ध्यानी बाबा है। वो पूरी की पूरी एक संस्था थी, उनके अपने स्कूल थे, अपनी यूनिवर्सिटीज थी, अपना पूरा का पूरा ज्ञान था, अपने ही देश थे, जिनको आज सिर्फ एक नाम से आप जानते हो, चार्वाक। ठीक है, तो पूरी की पूरी सभ्यता रही है ये, जिसे बड़ी ही चालाकी से खत्म किया गया है और शायद उसको खत्म करने की जरूरत भी थी, क्योंकि वो मटेरियलिस्टिक की जितनी ऊंचाइयां होती हैं, यथार्थवाद की जितनी ऊंचाइयां हो, हो सकती हैं, जितना ऊंची स्तर पर, ऊंचे स्तर पर इंसान यथार्थवाद को समझ सकता है, उतने यथार्थवाद में उतनी ऊंचाई पर हम लोग जा चुके थे, भारतीय जा चुके थे, ऊपर पहुंच चुके थे। अब ऊपर से तो सिर्फ नीचे ही आया जा सकता है और यहां से धर्म की शुरुआत होती है, फिर ये सारा ज्ञान बदलना शुरू होता है। तो वो किताबें नहीं लिख रहे थे, वो मंदिर बना रहे थे, मठ बना रहे थे और वहां पर सेक्सुअल पोजेज में पेंटिंग्स बनाई जा रही थी, मूर्तिकला बनाई जा रही थी, पत्थरों को तराशा जा रहा था बड़ी ही कामुक पोज में, बड़े ही अच्छे तरीके से, जो देखते ही इंसान के अंदर की इच्छाएं जागती हैं, उठती हैं, उसकी काम वासना भटकती है और ऊपर चढ़ती है, दिमाग की तरफ जाती है। अच्छा, मैं तुमसे एक सवाल पूछता हूं, तुम्हारे सामने एक किताब रखी हुई है, ठीक है, एक किताब रखी हुई है और एक टीवी स्क्रीन है। मैं तुमसे कहता हूं कि तुम्हें एक मूवी देखनी है, तुम चाहो तो इस टीवी स्क्रीन के ऊपर भी देख सकते हो, वही चीज है, और चाहो तो इस किताब में भी पढ़ सकते हो। जो इस किताब में है वही इस फिल्म में है, जो इस फिल्म में है वही इस किताब में है।
तुम क्या चुनोगे? जाहिर है हम मनुष्य हैं, मनुष्य स्वभाव से ही थोड़ा सुस्त होता है, लेजी होता है, तो हम चुनेंगे या तुम क्या चुनोगे? टीवी को देखना, स्क्रीन को देखना। ऐसे ही चार्वाक जान चुके थे कि इंसान किताब की तरफ ध्यान नहीं देता है, वो किताब पढ़कर राजी नहीं है, वो किताब नहीं पढ़ना चाहता, वो किताब नहीं पढ़ना चाहता है। तो उन्होंने क्या किया, मंदिर बनाने शुरू किए ज्ञान देने के लिए, मेडिटेशन से संबंधित ज्ञान देने के लिए वैसी मूर्तियां बनाई गई, योग का ज्ञान देने के लिए वैसी मूर्तियां बनाई गई, सेक्स का ज्ञान देने के लिए वैसी मूर्तियां बनाई गई। चारों तरफ मंदिर ही मंदिर थे। किताब पढ़ने से ज़्यादा अच्छा है तुम दर्शन करके, देखकर किसी चीज़ को ज़्यादा अच्छे से समझते हो, वो जल्दी तुम्हारे दिमाग में बैठती है, जल्दी तुम उसे समझते हो। आजकल भी तो यही होता है, तुम एक किताब पढ़ने की बजाय तुम क्या करोगे, टीवी देखना पसंद करते हो, मूवी देखना पसंद करते हो, मोबाइल की स्क्रीन देखना ज़्यादा पसंद करते हो। तुम्हें लगता है जो यहाँ पर लिखा गया है वो यहीं पर दिखाया गया है, जबकि ये टीवी स्क्रीन जो है वो इसी का शॉर्ट वर्जन है। किताब में तुम्हें ज़्यादा चीज़ें मिलती हैं, ग्रंथों में ज़्यादा डिटेल में ज्ञान दिया गया है। तो बाद में जो लोग आए, जो भारत में शिक्षा लेने आए, उन्होंने उन मंदिरों को देखा, वहाँ के ज्ञान को सीखा, चार्वाकों से समझा, फिर उन्होंने किताबें लिखनी शुरू की। फिर यहाँ से चार्वाक नीचे आना शुरू होता है, यहाँ से आध्यात्मिकता शुरू होती है, धर्म शुरू होता है, और वो धीरे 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 नीचे आने शुरू होती होते हैं। और आज तुम देखो कि कोई भी धर्म उठा लो, वो चार या पाँच हज़ार साल से ज़्यादा पुराना नहीं है। उससे पहले लोग सिर्फ मटेरियलिस्टिक ज़िंदगी जी रहे थे, मटेरियलिस्टिक लाइफ जी रहे थे, पदार्थवादी जीवन जी रहे थे, भोगवादी जीवन जी रहे थे, ध्यान कर रहे थे। कोई ध्यान कर रहा था, कोई पहाड़ों की तरफ जा रहा था, कोई ज्ञान की खोज कर रहा था, कोई इसके ज़रिए ज्ञान खोजता था, सेक्स के ज़रिए, कोई मेडिटेशन के ज़रिए इसकी पूर्ति करना चाहता था, कोई योग। देखो योग क्या है, योग, योग शरीर को फिट रखने के लिए है। थोड़ा सा लॉजिकली सोचो तो योग की खोज कौन करेगा, कामसूत्रा की खोज कौन करेगा? वही जिसको ना तो भगवान का पता है, ना किसी ऐसी शक्ति का पता है, कोई काल्पनिक शक्ति जो उसे लगता है कि उसको चला रही है, पूरे ब्रह्मांड को चला रही है।
उसके पास तो एक ही ज्ञान है, ब्रह्मांड का ज्ञान, कि ब्रह्मांड और हम एक ही हैं, हम ब्रह्मांड का ही हिस्सा हैं, हम उसी का एक छोटा सा अंश हैं। ये शरीर ब्रह्मांड का ही एक रूप है, इसी को अच्छे से भोगो, इसके अंदर जो इच्छाएं उठ रही हैं उन, उनको पूरा करो, क्योंकि वही जीवन है। ये जो आइडिया है ये तो बाद में आया है, लेकिन जो चालाक लोग हैं, जिनकी बुद्धि, जो इन चीज़ों से डरते हैं, सेक्स से डरते हैं, कामसूत्र जैसी चीज़ों को पढ़ने से डरते हैं, जो डरते हैं कि कहीं वो उनके बच्चों के हाथ में ना आ जाए, वो तुम्हें कहेंगे इसकी तरफ जाओ। तुमने एक चीज़ नोटिस की है, भारत में क्या होता है, जैसे ही बच्चों की शादी होती है, जैसे ही किसी लड़के की शादी होती है, लड़की की शादी होती है, तो छः सात महीने बाद पता नहीं क्या होता है, वो एकदम से धर्म, धार्मिक हो जाते हैं, एकदम से उनके अंदर धार्मिक तूफान उठने शुरू हो जाते हैं। उनको लगता है यही सब कुछ है, कहाँ शादी कर ली, कहाँ पंगा ले लिया। अचानक से धार्मिक इंसान क्यों हो जाता है? क्योंकि उनके दिमाग में हर रोज़ डाला जाता है कि ये चीज़ बुरी है, ये अच्छा नहीं है, इसकी तरफ ध्यान नहीं देना है, ये बिल्कुल अच्छी चीज़ें नहीं होती। संभोग, काम, लड़का लड़की की तरफ देखे ये अच्छा नहीं है, लड़की लड़की। जब तुम्हें बार-बार कहा जाता है कि सेक्स अच्छा नहीं होता, ये बिल्कुल ऐसे है, और फिर तुम्हारी शादी भी कर दी जाती है, ये बिल्कुल ऐसे है जैसे एक पहलवान को पहले लड़ना सिखाया जाए, पहले कुश्ती सिखाई जाए, फिर उसे ये भी बताया जाए कि लड़ना बिल्कुल अच्छा नहीं होता, कुश्ती करना बिल्कुल अच्छा नहीं होता, किसी को मारना अच्छा नहीं होता, किसी को पीटना अच्छा नहीं होता। फिर उसे पहले मारना पीटना सिखाया जाए, लड़ना सिखाया जाए, कुश्ती सिखाई जाए, ये भी कहा जाए कि कुश्ती लड़ना अच्छा नहीं होता, और फिर उसे अखाड़े में भेज दिया जाए कि लड़ो। बताओ वो कितना कंफ्यूज होगा, वो कैसे लड़ पाएगा? नहीं लड़ सकता। वैसे ही इसके साथ होता है, नौजवानों के साथ होता है। पहले उनके सामने सेक्स की बुराई की जाती है, उसे बुरा भला कहा जाता है, व्यापारी उसे बेचते हैं, टीवी वाले टीवी में भी दिखाते हैं, फिल्मों वाले फिल्मों में दिखाते हैं, किताबों वाले किताबों में लिखते हैं, लेकिन रोकने वाला कौन है? वही लोग दूसरी तरफ उनको रोकते भी हैं कि खुद मत कर लेना, पहले हमें देखो, हमसे सीखो। लेकिन जब वो कुछ करने जाते हैं तो फिर उनकी पिटाई होती है। पहले इसी चीज़ को बुरा कहा जाता है, फिर उनकी शादी कर दी जाती है, उन दोनों को एक कमरे में बंद कर दिया जाता है और कह दिया जाता है कि अब तुम खेलो, जो करना है करो, अब सब ठीक है, अब सब अच्छा है, अब तुम सब कुछ कर सकते हो।
इसी कारण से क्या होता है, वो कंफ्यूज होते हैं। लड़का भी उतना ही कंफ्यूज होता है जितनी लड़की कंफ्यूज होती है, लड़की भी उतनी कंफ्यूज होती है जितना लड़का कंफ्यूज होता है। धीरे धीरे जब वो अपनी इन इच्छाओं को पूरी तरह से नहीं जी पाते हैं, क्योंकि सबकॉन्शियस में क्या चल रहा है, इसकी नेगेटिविटी चल रही है। सबकॉन्शियस माइंड में सेक्स के प्रति जो नेगेटिविटी डाली गई है तुम्हारे दिमाग में समाज की तरफ से, वो चल रही है। तुम जितना मर्जी से अच्छा कहते रहो, जितना मर्जी से अच्छा समझते रहो, लेकिन तुम्हारे सबकॉन्शियस में वो है और वो तुम्हें कहाँ भेजती है, इसकी तरफ। और जब तुम यहाँ जाने की कोशिश करते हो, लोग तुम्हें यहाँ भी नहीं जाने देते। तुम आज अपने पेरेंट्स से कहकर देख लो कि तुम एक धार्मिक बाबा बनना चाहते हो, किसी यात्रा पर जाना चाहते हो, किसी मंदिर, मठ, गुरुद्वारे में जाना चाहते हो, वहाँ पर धार्मिक गुरु बनना चाहते हो या किसी के चेले बनना चाहते हो, देखना वो तुम्हारे सामने खड़े हो जाएंगे, कहेंगे बेटा पहले हमारी लाश के ऊपर से तुम्हें गुजरना पड़ेगा। वो तुम्हें किसी भी तरफ जीने नहीं देते। ठीक है, वो कहेंगे कि नहीं यहाँ भी नहीं जाना है, यहाँ तुम जाना चाहते हो, यहाँ तुम्हें जाने नहीं देते, अपनी मर्जी से तुम्हें यहाँ पर धकेल देते हैं और फिर तुम जूझते रहते हो, लड़ते रहते हो, परेशान होते हो, तलाक होते हैं, लड़ाइयाँ होती हैं, झगड़े होते हैं। अगर जीवन का सबसे बड़ा सुख ये है, सबसे बड़ी खुशी ये है, सबसे ज़्यादा इसे रोका जाता है, तो सबसे ज़्यादा परेशानी भी इसी के कारण आती है, इसी को लेकर आती है। स्कूल में, कॉलेजेस में पढ़ने वाले लड़के लड़कियां अपनी ज़्यादातर ज़िंदगी सिर्फ इन्हीं चीज़ों के पीछे अपनी बर्बाद कर चुके होते हैं। और जब तक उनको पता चलता है कि कोई छोटी मोटी चीज़ ही है, ये ज़्यादा बड़ी नहीं है, ये सिर्फ इसे इसलिए रोका जाता है ताकि तुम्हारी शादी की जा सके।